अच्छा एक कमेंट आप लोगों का बार बार आ रहा था कि मैंने कहा कि चलो इस पे video बनाते हैं। अगर आप Hindi Medium से हैं तो इंजीनियरिंग करने मत जाइएगा, वरना करियर बर्बाद हो जाएगा। ऐसा बहुत सारे लोगों का मैसेज कमेंट आ रहा था कि सर मैं इंजीनियरिंग करने जा रहा हूँ, मैं Hindi Medium से हूँ, क्या मुझे इंजीनियरिंग करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। पूरे video में इसी के बारे में बात करेंगे। और पहली बार आप चैनल पे आए तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर video की प्रॉपर नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। अब बात करते हैं सबसे पहले कि जिनको भी Career Consulting सर्विसेज चाहिए वो जाके एक सौ निन्यानवे रुपए में Career Consulting सर्विसेज लेके मेरे से बात कर सकते हैं। सबसे बड़ी दिक्कत अब क्या आती है कि अगर आप Hindi Medium से हैं तो आप पॉलिटेक्निक करने जाना चाहिए या बीटेक करने जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। इस पूरे video में इस टॉपिक पे आप लोगों को बहुत ज़्यादा मतलब क्वेश्चन पूछा था कि सर मैं Hindi Medium से हूँ, मैं बीटेक करना चाहता हूँ। सबसे पहले मैं एक चेतावनी आप लोगों को दे देता हूँ, Hindi Medium से पढ़े हो कोई बात नहीं, लेकिन मैं बता दूँ इंजीनियरिंग अगर आप करने जा रहे हो तो Hindi Medium से बीटेक तो देखो होता नहीं है। सबसे पहले यही क्लियर कर दूँ, ओरिजिनल लैंग्वेज को गवर्नमेंट बढ़ावा दे रहा है बट वो कहने के लिए है। Hindi Medium से आप इंजीनियरिंग करके आगे नहीं जा सकते हो। मतलब Hindi Medium से आप इंजीनियरिंग की पढ़ाई भी करते हो, जैसे पॉलिटेक्निक है, पॉलिटेक्निक Hindi Medium में होता है, लेकिन Hindi Medium से आप बहुत दूर तक नहीं जा सकते हो पढ़ के। Hindi Medium के बाद एक पॉइंट पे आपको स्टॉप हो जाओगे, एक पॉइंट से आप आगे नहीं बढ़ पाओगे। तो प्रॉब्लम वहां पे है कि जो लोग Hindi Medium से पढ़े हुए हैं ना, वो ट्राई ये करें कि धीरे धीरे इंग्लिश बोलना सीख लें, धीरे धीरे इंग्लिश पे कमांड करना सीख लें, क्योंकि इंग्लिश बहुत मैंडेटरी है। देखो अगर आप Hindi Medium से हो तो देखो बीटेक जब करने आओगे तो इंजीनियरिंग करने आओगे, वहाँ हर चीज़ इंग्लिश में मिलेगी। इंग्लिश आपको बोलने आनी चाहिए, इंग्लिश आपको लिखने आनी चाहिए, हर चीज़ इंग्लिश है, मतलब कोई चीज़ हिंदी नहीं है। लेकिन इतना भी टफ नहीं है कि आप कर नहीं पाओ। मैं खुद Hindi Medium से पढ़ा हुआ हूँ, मैं यूपी बोर्ड से पढ़ा हुआ स्टूडेंट हूँ, बट हाँ मैंने चार साल इंजीनियरिंग की, इंजीनियरिंग में टॉपर रहा और उसके बाद फिर जॉब में बहुत सारी जगहों पे मैंने जॉब किया, जो मेरा दस साल प्लस एक्सपीरियंस है जॉब में, वो भी मैं आप लोगों के साथ एक्सप्लोर करता रहता हूँ ताकि आप लोगों को चीज़ें पता चल सके। तो देखो अगर आप Hindi Medium से हो तो पीछे मत हटिए, ठीक है, लेकिन आपके अंदर जुनून होना चाहिए कि you can do it, आप कर सकते हो। लेकिन अगर आपके अंदर जुनून ही नहीं है कि मैं अब मैं बता दूं ना, ग्रामीणांचल एरिया के जो स्टूडेंट होते हैं उनका मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री बहुत स्ट्रांग होता है। सो वो मार खाते हैं ना, वो अंग्रेजी में मार खा जाते हैं। अंग्रेजी की वजह से ये फिर जो शहर वाले लड़के होते हैं ना, ये बस अंग्रेजी में ही सही होते हैं और किसी चीज़ में सही नहीं होते हैं। इंग्लिश इनका स्ट्रांग होता है और इंग्लिश के दम पे ये बहुत कुछ कर जाते हैं। आप लोगों को मैं बता दूं कि मार्केट की डिमांड भी वही है कि अगर आपको अच्छा अंग्रेजी बोलना आएगा तभी जाकर के आपका करियर आगे बढ़ पाएगा, तभी आप जॉब ले पाओगे। क्योंकि देखो अल्टिल अनलेस आप जब पास आउट हो, चलो इंजीनियरिंग में आपने बोलना नहीं सीखा या लिखना अच्छे से नहीं सीखा। लेकिन जब आप मार्केट में आओगे ना, जब किसी कंपनी को ज्वाइन करोगे तो वहाँ जितने इंटरव्यू होगा वो भी इंग्लिश में होगा, रिटर्न होगा, वर्बल होगा, जैसे भी इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू का जो भी प्रोसेस होगा, सब जो होगा वो इंग्लिश में ही होगा। आपको इंग्लिश में बोलना पड़ेगा, आपको इंग्लिश में लिखना पड़ेगा, किसी क्लाइंट से बात कर रहे हो उससे भी इंग्लिश में ही बात करनी पड़ेगी। तो इंग्लिश की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है गाइज। तो जो लोग इंजीनियरिंग करना चाहते हैं अपनी कम्युनिकेशन स्किल पे ध्यान दे दो भाई। देखो अगर कम्युनि-, चाहे आप पॉलिटेक्निक कर रहे हो चाहे बीटेक, बहुत सारे लोग कहेंगे सब पॉलिटेक्निक में इतना मैंडेटरी नहीं है। क्यों नहीं मैंडेटरी है भाई? अगर पॉलिटेक्निक वाले नहीं करोगे, नहीं चीज़ें अच्छे से समझोगे, नहीं चीज़ें अच्छे से जानोगे तो कैसे आगे बढ़ोगे, कैसे अपने करियर को आगे लेकर के जाओगे? वहाँ पे मुश्किलों का सामना आपको करना पड़ेगा और वहाँ चीज़ें आपके पहुँच से बाहर निकल जाएंगे। फिर आपको समझ में नहीं आएगा कि क्या हो गया, कैसे हो गया, क्या करें, कैसे करें, किस तरह से चीज़ों को लेकर के जाएं। बहुत सारे क्वेश्चन मार्क आपके लिए वहाँ पे हो जाएंगे। उस क्वेश्चन मार्क को हटाने के लिए आपको आगे बढ़ना पड़ेगा, चीज़ें जाननी पड़ेंगी, चीज़ें देखनी पड़ेंगी, क्योंकि अगर उस क्वेश्चन मार्क को आप नहीं हटाओगे, मतलब आप अच्छे से अंग्रेजी बोलना नहीं सीखोगे, तो कहीं ना कहीं लाइफ में पीछे रह जाओगे। शहर में जो लड़के होते हैं ना, उनकी कम्युनिकेशन स्किल इतनी अच्छी होती है कि उनके टेक्निकल स्किल भले वीक रहे, लेकिन उनकी कम्युनिकेशन स्किल इतनी अच्छी होती है कि जिसके बेस पे उनको जॉब मिल जाता है। तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा गाइस। और मैं बता दूं, जो लोग अभी भी इंजीनियरिंग करने की सोच रहे हैं, hindi medium से हैं, अपनी अंग्रेजी पे आज से ही काम करना शुरू कर दो ताकि आने वाले फ्यूचर में आपको दिक्कत ना हो। बस video में इतना ही। होप गाइस video आपको पसंद आई होगी। जो लोग Telegram पे हो, Career Adda चैनल Telegram पे भी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, कमेंट में पिन कर रहा हूँ, Telegram पे भी जाके ज्वाइन जरूर करें। Thank you.